चानक के आये सकेन्वी में आप सभी का स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं समलेंगिक विवाह के बारे में क्योंकि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुँच गया है और अभी हाल ही में इस पर काफी चर्चा हो रही है तो आइए देखते हैं इस पूरे मामले में हर धान पीट को सौम दिया है इस पर अगली सुनवाई होनी है 18 अप्रेल को केंद्र ने कोर्ट में कहा है कि ये भारत की पारंपरिक विवस्ता के खिलाफ है इसमें कानूनी अर्चने है तो साफ साफ पता चल रहा है कि केंद्र इसके पक्ष में नहीं है आईए अब देखते ह काओं में अलग-अलग तरह की मांग की गई है कुछ ही आचिकाओं में समलेंगिक विवा को धार्मिक कानूनों जैसे हिंदू मैरीज एक्ट के तहत मानिता की मांग की गई है कुछ पेटिशन में स्पेशल मैरीज एक्ट सिटिजन्शिप एक्ट और फॉरें मैरीज एक्ट के तहट मानेता देने की मांग की गई है अब इसमें देखेंगे कि कोड का पक्ष क्या है कोड ने कहा है कि समलेंगिक विवास से सम्मंदित मुद्दा एहम और महत्वपोड है और इस पर पांच नय धिशों की पीट के विचार किये जाने की आवशक्ता है कोड ने बताया है कि इसका सीधा प्रसारण किया जाएगा यानि कि इसका लाइब स्ट्रीम किया जाएगा जब भी ये सुनवाई होगी वहीं केंद्र सरकार ने मामले में दोनों पक्षों की दलील में कटोती नहीं करने का अदालत से आग्रा किया है कहा है कि इस पूरे मामले का समाज पर प्रभाव पड़ेगा याचिका में स्पेशल मैरिज एक्ट के तहट समलेंगिक विवाह के रजिस्ट्रेशन की मांग की गई है कोड में केंद्र सरकार ने समलेंगिक विवाह को कानूनी मानेता देने के अनुरोज से सम्मन्दित याचिकाओं का यह कहते हुए विरोध किया है कि इससे व्यक्तिकत कानूनों और सविकार्य सामाजिक मुल्यों में संतुलन प्रभावित होगा कोट ने 6 जन्वरी को समलेंगिक विवाहों को कानूनी मानेता देने के मुद्दे पर देश भर के विबिन हाई कोट के समक्ष लंबित सभी याचिकाओं को एक साथ जोडते हुए उन्हें अपने पास थानांतरित कर लिया था अब यह देखते हैं कि केंद्र सरकार का इस पर क्या कहना है हाई कोट में दाखिल हल्ट नामे में केंद्र सरकार ने कहा है कि भारतिय दंड सहीता यानि की IPC की धारा 377 के जरिये इसे वेद करार दिये जाने के बावजूद याचिका करता देश के कानून के तहत समलेंगिक विवाह के लिए मोलिक अधिकार का दावा नहीं कर सकते हैं केंद्र सरकार ने एफिडेविट में ये भी कहा है कि विवाह कानून की एक संस्ता की रूप में विबिन विधाई अधिनीमों के तहत कई वैधानिक परिणाम हैं इसलिए ऐसे मान्य समंदों की किसी भी उपचा का न्याय करना और उसे लागू करना विधायका का काम है भारतिय सम्विधारी कानून न्याय शास्त्र में किसी भी आधार के बिना पश्चिमी निर्णों को इस संदर में आयात नहीं किया जा सकता सुप्रीम कोट में किंद्र सरकार ने समलैंगिक विवाह को कानूनी मानेता देने के अनुरोध से संबन्द तियाचिकाओं का ये कहते हैं वो विरोध किया है कि इस से व्यक्तिकत कानूनों और सिविकारिय सावाजिक मुल्यों में संतुलन प्रभावित होगा वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें LGBTQ प्लस कार्यकरताओं की तो उनों उनके अपने पक् मानेता देने का आगरह करते हुए एक खुला पत्र लिखा है रिपोर्ट के अनुसार इसमें ये कहा गया है कि LGBTQ व्यक्ति को अपनी पसंद के व्यक्ति से शादी करने के अधिकार को मानेता ना मिलने से सवान्ता और गरिमा के अधिकार के साथ-साथ अंतरंग अभिव्यक्त का अधिकार भी गंबीरता से प्रभावित होता है इसमें ये भी कहा गया है कि भारत सरकार देश के LGBTQ नागरिकों के लिए सवान्ता का अधिकार बनाए रखने की अपनी संवेधानिक प्रतिबंदता को नजर अंदास कर रही है और भेद भावपुन विवा कानूनों को बना अधिकार को अधिकार नहीं है ये सही नहीं है कोट इन याचिकाओं की सुनवाई कोई कानून बनाने के लिए नहीं कर रही है लेकिन इस बात पर चर्चा कर रही है कि कानून पर सवाल उठ रहे है यहीं उसका काम भी है इसके अलावा केंदर का मानना है कि अगर इन याचिकाओं को permission मिल जाती है तो कई कानून और उसके प्रावधानों में बदलाव किये जाएंगे जादातर बदलाव को बहुत ही साधारन प्रकरतिके हैं जैसे की पती पत्नी शब्द को हटा कर उसके जगापर जेंडर न्यूटरल शब्द स्पाउस लिखा जाएगा और कुछ प्रस्ताव ऐसे हैं जहां सामाजिक ऐसामानता के कारण जेंडर केंदरित जो टर्म्स होते हैं उनका इस्तिमाल किया गया है जैसे दहेज, घरेलू, हिंसा, रहन, सैन, वै, आधी को ध्यान से देखना होगा इसमें टाइम भी लगेगा इसके लिए समलेंगिक समोग के प्रतिनिदियों और विशेशिक्गों से चर्चा करनी होगी तो एक एक लंबा प्रोसेस होगा, तो इस वज़े से केंदर इसका विरोध एक तरीके से कर रही है पर दूसरी तरफ समलेंगिक ता के पक्ष में जो लोग है उनका अपना तर्क है उनके अपने भावनात्मक तर्क भी है और तार्किक तर्क भी है ताइवान एक एशिया का पहला ऐसा देश था जहाँ पर समलेंगिक विवा को मानेता दे गई थी वहां की सम्विधानिक कोट ने सरकार को एक निश्चित समय सिमा के भीतर कानूनों में संचोधन करने का आदेश दिया था जब 2018 में समलेंगिक संबंदू को अपराथ की श्रेनी से बाहर किया गया इस फैसले से दिली हाई कोट के 2009 में नास फांडेशन पर दिये गए फैसले पर मुहर लग गए थी इसके बाद से देश में सामाजिक और कानूनी बदलाव काफी देखने को मिले ऐसे में शादी के कानून को भी अभी नए सिरे से देखे जाने की आवश्चकता है ऐसा कहना है इसके पक्ष के लोगों का दूसरा इसके विपक्ष में तर्क आता है कि यह लोग बच्चे को पाले हैं कैसे कैसे रखेंगे तो जो पक्ष में लोग हैं उनका कहना है कि यह लोग 377 हटने के बाद साथ तो रही रहे हैं और बच्चे गोद भी ले रहे हैं या दो कपल में से कोई एक बच्चा पैदा कर रहा है तो वो लोग उस चीज़ को एक सामाजिक मानेता दिलाना चाह रहे हैं इसलिए वो लोग शादी का पक्ष कर रहे हैं जहां बच्चों की बात है तो यह बच्चों को गोद ले रहे हैं या फिर किसी एक पार्टनर से उनका बच्चा होता है यह केवल यहीं मांग कर है कि उनके रिष्टों को मानेता दी जाए ये वे लोग नहीं है जो शादे के रिष्टों को नजरनदास कर रहे हैं बलकि वो तो इसका प्रतिरूची रख है ये वो THIS है जो शादी की पवित्रता में भरोसा रखते हैं और उस रिष्टे को जीना भी चाते हैं उनके बच्चों को भी परिवार में रहने की पर्मिशन मिले जैसे दूसरे शादे शुदा जोड़ों को मिलती हैं यह उनकी मांग है क्या इस मांग से शादे जैसे सरस्ता कमजोर होगी इससे तो इसे और मजबूत होना चाहिए यह भी इनका कहना है जो जादा यूनिवर्सल है और जादा आधूनी को जादा समानता वाला है इसके साथ ही आज का हमारे वीडियो यहीं पर कम्प्लीट होता है हम कर फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू सो मच और सकता है और स्ब्सक्राइब फिर